नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको जान ज़रूरी जानकारी देने जा रहा हूँ कि PAN CARD को आधार से लिंक करना अनिवार्य क्यों है। पहली बात तो अगर आप इसे 31 मार्च 2023 के पहले अपने PAN CARD को अगर आधार से लिंक नहीं करते हैं तो आपका PAN CARD निष्क्रिय हो जाएगा, अर्थात एक प्रकार से वो कैंसिल हो जाएगा। इससे बहुत सारा नुकसान हो सकता है, जैसे पचास हज़ार रुपया या उससे अधिक के लेन देन या ट्रांजैक्शन में आप नहीं कर सकते हैं अगर आपका PAN CARD आधार से लिंक नहीं है। नया बैंक अकाउंट नहीं खोला जा सकता है, आप जीएसटी नहीं भर सकते हैं और आईटीआर भी फाइल नहीं कर सकते हैं। जो इनकम टैक्स रिटर्न होता है वो भी फाइल नहीं किया जा सकता है। डीमेट अकाउंट जिसकी ज़रूरत हमें पड़ती है, शेयर मार्केट में जो अकाउंट खोला जाता है उसे डीमेट अकाउंट कहा जाता है। और आपका PAN CARD अगर निष्क्रिय है, वो काम ही नहीं करेगा, तो आप डीमेट अकाउंट नहीं खोल सकते हैं। लेकिन इसमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे पास अभी समय है 31 मार्च तक। अगर 31 मार्च तक हमने अपने PAN CARD को आधार से लिंक कर दिया तो हमें ये दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। आप ये भी चिंता मत करिए कि हमें PAN CARD को किस तरीके से आधार से लिंक करना है, कहाँ जाना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, ये सारी जानकारी मैं आपको यहाँ उपलब्ध कराऊंगा। ये भी हो सक और इकतीस मार्च 2023 तक लिंक करने के लिए कहा गया है और जिनका लिंक नहीं होगा उसके लिए फ़ाइन यहाँ पे देना पड़ेगा लगभग एक हज़ार रुपये का। अगर 31 मार्च के बाद भी आप नहीं करवाते हैं, उससे पहले नहीं करवाते हैं, तो शायद ये फ़ाइन बढ़ भी सकता है। तो हम उससे पहले देख लेते हैं कि हमारा PAN CARD आधार से लिंक है कि नहीं, वो कैसे चेक करेंगे मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आप जाइए गूगल पे, वहाँ टाइप करिए इनकम टैक्स। आप जैसे ही इनकम टैक्स में जाएंगे, इनकम टैक्स में जाएंगे तो आप इसमें जाइए इनकम टैक्स के वेबसाइट पे, आप ये देख सकते हैं इनकम टैक्स। अब ये जो लिंक खुलेगा इसमें आप देख रहे होंगे क्विक लिंक। क्विक लिंक में जाने के बाद दाहिनी तरफ पहला जो ऑप्शन है लिंक आधार स्टेटस, मतलब आपका PAN CARD आधार से लिंक्ड है कि नहीं उसे आप चेक कर सकते हैं। लिंक आधार स्टेटस में आप जाइए।
इस तरह का आपका ब्राउज़ खुलेगा तो आप उसमें अपना PAN card नंबर डालिए। मैं डाल रहा हूँ, देखिए। आप देखिए व्यू लिंक आधार स्टेटस आ गया, उस पर आप क्लिक करिए। अब यहाँ पे तो मैंने अपनी सुरक्षा के हिसाब से ये जानकारी छुपाई है, ओरिजिनल आधार नंबर नहीं डाला है मैंने। Please enter a valid Aadhaar, आप इसमें वैलिड आधार डालेंगे। अगर आपका पैन आधार से लिंक्ड होगा तो ये दिखा देगा कि आपका पैन आधार से लिंक्ड है, और अगर लिंक नहीं होगा तो इसमें लिखा हुआ रहेगा please link your Aadhaar with PAN card. यहाँ से हम स्टेटस चेक कर सकते हैं। हम अब बैक जाएंगे और कैसे लिंक करते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। फिर से ये लिंक खुलेगा, क्विक लिंक। आप इसमें आप देख सकते हैं बाईं तरफ दूसरे नंबर का जो ऑप्शन है वहाँ लिंक योर आधार, तो आप अपने आधार को लिंक कर सकते हैं यहाँ पे, अगर वो लिंक नहीं होगा तब। देखिए यहाँ ऑप्शन है कि पैन नंबर डालिए और आधार नंबर डालिए। यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें मैंडेटरी नहीं हैं, जैसे कि आप नीचे नोट देख सकते हैं। नोट में लिखा हुआ है following categories are exempted from Aadhaar PAN linking, मतलब इन कैटेगरीज में अगर आप आते हैं तो आधार को पैन से लिंक करने की आवश्यकता नहीं है। पहला ऑप्शन है एनआरआई, मतलब आप कोई एनआरआई हैं, आप मतलब एक विदेश में रहते हैं, वहाँ की सिटीजनशिप है, या भारत के आप नागरिक नहीं हैं तो आपको ज़रूरी नहीं है। और आपकी एज अगर 80 साल से अधिक हो गई है तो भी आपको ज़रूरत नहीं है। और अगर आप असम, मेघालय और जम्मू कश्मीर के रहने वाले हैं तो आपको अपने पैन को आधार से लिंक करने की आवश्यकता नहीं है। अब देखिए इसमें कैसे किया जाता है। आप इसमें अपना पैन नंबर डालिए, पैन नंबर डालने के बाद आधार नंबर डालिए और यहाँ देखिए सबसे ऊपर ऑप्शन है एक दो तीन। तो जब आप PAN card आधार नंबर डालेंगे तो पहला नंबर आपका टिक हो जाएगा। उसके बाद दूसरे नंबर में वेरिफिकेशन आएगा। वेरिफिकेशन में आपको हज़ार रुपये की फ़ाइन लगेगी। वो फ़ाइन कंप्लीट होने के बाद तीसरे स्टेप में आपका फाइनल सबमिशन हो जाएगा, जिसमें आपका पैन आधार से लिंक हो जाएगा। इस तरीके से दोस्तों आप अपने PAN card को आधार से लिंक कर सकते हैं। ये महत्वपूर्ण जानकारी आपको कैसी लगी ये कमेंट में लिखिए। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें।